Hello friends, raise to help में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको फंक्शंस और स्पेसिफिकेशंस बताऊंगा super LED Tester की। यह एक Adaptable DC Source है। इसकी आउटपुट 0 से 300 वोल्ट डीसी है। इसको आप किसी भी LED panels को चेक करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इससे आप LED TV की बैकलाइट्स को भी चेक कर सकते हैं। अगर आप भी ऐसा ही super LED tester offer price में परचेज करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहां पे क्लिक करके इसको ऑफर प्राइस में परचेज कर सकते हैं। देखिए, ये इसका ऑन ऑफ स्विच है। यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ करेंगे और यहाँ पे आप इसकी टेस्टिंग लीड्स को कनेक्ट करेंगे। और ये जो सामने LCD दिख रही है, यहाँ पे इसकी आउटपुट वोल्टेज हमें दिखाई देगी। यह इसकी टेस्टिंग लीड्स हैं। सबसे पहले हम इसके टेस्टिंग पॉइंट से कवर को रिमूव कर लेंगे और दूसरे एंड से भी हम इसके कवर को रिमूव कर लेंगे। इसके बाद हम इसको टेस्टर में कनेक्ट करेंगे। ब्लैक वाली लीड को हम ब्लैक पॉइंट पे कनेक्ट करेंगे और रेड वाली लीड को हम रेड पॉइंट पे कनेक्ट करेंगे। चलिए अब इसमें पावर सप्लाई कनेक्ट करते हैं और इसके स्विच को ऑन करते हैं। तो जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे तो इसमें आउटपुट वोल्टेज जो है वो 300 लिख के आ जाएगी। मतलब अभी इसके टेस्टिंग पॉइंट्स पे 300 वोल्ट डीसी हैंग कर रही है। तो आपको यहाँ पे विशेष ध्यान देना है, इसको आपको टच नहीं करना है। अगर आप टच करेंगे तो यहाँ पे आपको करंट पड़ सकता है। तो दोस्तों, लेकिन यहाँ पे एक इन्होंने सेफ्टी भी दी हुई है कि जैसे आप इसको शॉर्ट करेंगे, ये देखिए, जैसे आप इसको शॉर्ट करेंगे तो ये 300 से 0 वोल्ट आउटपुट हो जाएगी इसकी। ये इसमें सेफ्टी फीचर दिया गया है। और जैसे आप इसकी शॉर्टिंग को रिमूव करेंगे, फिर से मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, जैसे आप इसकी शॉर्टिंग को रिमूव करेंगे फिर से 300 वोल्ट लिख के आ गया है। और ये एक Adaptable DC Source है, मतलब आप इसके टेस्टिंग पॉइंट्स पे जो भी आप इसमें LED panel connect करेंगे, जितनी उसकी वोल्टेज कंजप्शन होगी, ये उतनी ही वोल्टेज को कंज्यूम करेगा, उतनी ही वोल्टेज आउटपुट दिखाएगा। चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ पे मेरे पास LEDs हैं, मैं इसमें LEDs में कनेक्ट करूँगा और यहाँ पे आपको दिखाएगा कि ये कितनी वोल्टेज आउटपुट दे रहा है। देखिए, जैसे अभी 300 वोल्टेज इसकी आउटपुट है और जैसे मैं इसकी पिन्स को LED पे कनेक्ट करूँगा तो फिर देखते हैं कितनी वोल्टेज दिखाता है। देखिए, जैसे ही मैंने पिन्स को कनेक्ट किया LED पे, ये सारी LEDs जलने लगी और इसमें आउटपुट दिखा रहा है 11.6 वोल्ट। मतलब इस LED की जो वोल्टेज कंजप्शन है वो है 11.6 वोल्ट। तो देखिए, जैसे मैंने इसको हटाया, अभी फिर से इसकी आउटपुट 300 वोल्ट आ गई। तो दोस्तों, यहाँ से पता चलता है कि ये एक Adaptable DC Source है। मतलब इसमें जो भी हम LED panel लगाएंगे उसकी जितनी भी वोल्टेज कंजप्शन होगी उतनी ही वोल्टेज ये आउटपुट दिखाएगा। इसकी आउटपुट 0 से 300 वोल्ट तक वेरी हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आप भी ऐसा ही एक super LED Tester खरीदना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रखा है, आप उसको ऑफर प्राइस में परचेज कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friends.